Good morning hello students, पहले क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था इमेज फॉर्मेशन के लिए रूल्स, है ना, rules for image formation in concave mirror and convex mirror. आज हम लोग एक्टिविटी फोर के बारे में डिस्कस करेंगे। एक्टिविटी फोर में आपको क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगा। एक प्लेन मिरर की ज़रूरत पड़ेगा। जैसे ये प्लेन मिरर मैंने लिया ना, ये प्लेन मिरर है, इसमें आप देख रहे होंगे कि मेरा इमेज बन रहा है। दूसरा आप स्पून लीजिए, ये स्पून में इस साइड वाला जो पोर्शन है ये कनकेव मिरर हो गया और ये वाला जो पोर्शन है ये आपको कन्वेक्स मिरर हो जाएगा। अगर कन्वेक्स मिरर आप दूसरा लेना चाहते हैं तो आप अपने बाइक में जो साइड मिरर के रूप में होता है उसको यूज करना है, ठीक है। यानी तीन चीज़ लेना है, एक आपको प्लेन मिरर जो आपको इस पिक्चर्स में दिखा रहा है, दूसरा आपको एक स्पून लेना है, है ना, और तीसरा आपको जो है साइड मिरर जो बाइक में यूज होता है या कोई भी व्हीकल्स में, गाड़ी में, उसका यूज करना है। अगर वह नहीं रहे तो आपको ये स्पून का इस साइड वाले जो उठा हुआ वाला पोर्शन है उसका हम यूज करेंगे। अब आप ये एक्टिविटी फोर में का नाम ही है कि to study the nature, size and position of image form by different mirror. तो यहाँ different mirror that means three types of mirror हमने लिया है। पिक्चर्स में जैसे देख रहे होंगे ये प्लेन मिरर है। आप इसमें कोई भी आप ऑब्जेक्ट को प्लेन मिरर में रखते हैं तो उसमें जो इमेज बनेगा वह वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा। जैसे यहाँ P है तो P का इमेज यहाँ पर Q की तरह दिख रहा है, तो ये वर्चुअल और इरेक्ट है। Size of image equal to size of object है। और लेटरल इन्वर्सन, जो लेफ्ट वाले पोर्शन है वो राइट साइड में और राइट साइड वाले लेफ्ट वाले में, ये तीन चीज़ इस इमेज जो आप एक्टिविटी वन में भी पढ़ रहे थे, डिस्कस किए थे हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन मिरर का। तो इसमें हम प्लेन मिरर के सामने में कोई भी ऑब्जेक्ट को आगे पीछे ले जाएंगे तो हमेशा size of object equal to size of image और object distance equal to image distance होगा। लेकिन वहीं पर हम स्पून में आप अपना फेस देखें या कोई भी पेन को देखेंगे, इस स्पून में ये कनकेव मिरर हो गया जो धंसा हुआ पार्ट है, इसमें आप अपना इमेज देखेंगे। जैसे इस पिक्चर्स में दिखा रहा है ये कनकेव मिरर है, तो ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड सी रखा गया है, ओ ए एक ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज I I dash बन रहा है जो रियल एंड इन्वर्टेड बन रहा है। और यहाँ पर साइज ऑफ इमेज जो है वह आपको smaller than size of object बन रहा है। यहाँ पर क्या था, height of image equal to height of object बन रहा था, है ना। वही कनकेव मिरर में अगर हम मैंने कहा कि स्पून में आप आपको अपना फेस या अपना फेस या आप कोई भी ऑब्जेक्ट रख के आगे पीछे कीजिए, उसमें आप अपना इमेज देखिए तो कभी आपको बड़ा दिखाई देगा, कभी छोटा दिखाई देगा और कभी इक्वल दिखाई देगा। यानी साइज ऑफ इमेज कभी ग्रेटर भी हो सकता है। जैसे कि इस फिगर्स में आप देखिए, ऑब्जेक्ट ये हुआ ओ ए, ये हाई, ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो है ये ग्रेटर है हाइट ऑफ इमेज से। इस केस में height of image smaller than था हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, लेकिन यहाँ पर ओ ए एक ऑब्जेक्ट है, उसका इमेज I I dash बन रहा है, जो height of image is greater than height of object बन रहा है। ये कनकेव मिरर की बात हुई, ठीक है। तो कनकेव मिरर में तीनों केस क्रिएट होगा, height of image equal to height of object भी होगा। इसमें आप ये जो इमेज देखें रियल एंड इन्वर्टेड बना, ये इमेज जो है वर्चुअल और इरेक्ट बना, यानी कनकेव मिरर में दोनों टाइप का इमेज बनेगा, रियल भी बनेगा और वर्चुअल भी बनेगा, और तीनों केस क्रिएट हो सकता है। Size of image equal to the size of object भी हो सकता है, और size of image is smaller than size of object, size of image is less than size of object भी हो सकता है। लेकिन जब कन्वेक्स मिरर, इसके लिए मैंने कहा कि आप अपने स्पून को इन्वर्टेड कर दीजिए, उठा हुआ पोर्शन में ऑब्जेक्ट को आगे पीछे करके देखिए, उसमें हमेशा या बाइक में व्हीकल्स में ही जो यूज किया जाता है, ये कन्वेक्स मिरर है, इसमें ओ ए ऑब्जेक्ट है, तो इसमें हमेशा ये जो आई I dash जो इमेज बन रहा है वो हमेशा स्मॉलर बनेगा, हाइट ऑफ इमेज जो होगा वो smaller than height of object बनेगा, और इसमें हमेशा जो इमेज बनेगा वह वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा। यानी कन्वेक्स मिरर में हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा, प्लेन मिरर में भी वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा, लेकिन कनकेव मिरर में दोनों टाइप का बनेगा, रियल इमेज भी बनेगा और वर्चुअल भी इमेज बनेगा। इसमें तीनों केस क्रिएट हो सकता है, height of image is less than height of object, height of image equal to the height of object, height of image is greater than height of object, height of image is greater than height of object. लेकिन कन्वेक्स मिरर में हमेशा height of image is less than height of object और प्लेन मिरर में हमेशा height of image is equal to the height of object. Activity 4 से हम लोग ये चीज़ डिस्कस आया, हम लोग सीखा, लर्न किया कि उस इमेज का कैसा साइज होगा, कहाँ पर बनेगा और उसका नेचर कैसा होगा, रियल बनेगा कि वर्चुअल बनेगा। रियल जब भी बनेगा वह इन्वर्टेड बनेगा, वर्चुअल जब भी बनेगा इरेक्ट बनेगा। अब है नेक्स्ट टॉपिक कि image formation, image formation by a concave mirror, image formation by a concave mirror. तो उसमें सिक्स केसेस क्रिएट होता है, जिसमें केस फर्स्ट कि when an object is placed at infinity, कोई भी ऑब्जेक्ट को हम इन्फिनिटी पर रखा तब कहाँ इमेज बनेगा। तो इमेज फॉर्मेशन के लिए मैंने चार कंडीशन पहले ही डिस्कस किया था कल। उस चार कंडीशन में कोई दो कंडीशन को लेना है, यानी ऑब्जेक्ट से दो रे पास कराना है। तो इन्फिनिटी से जो भी रे रेज आएगा वह पैरेलल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा गया, एट इन्फिनिटी। हम इमेज फॉर्मेशन पढ़ रहे हैं कि इसमें कनकेव मिरर में। तो ये after reflection it passes through the focus, ये कहाँ जा रहा है, फोकस से पास कर रहा है। और यहाँ से भी नीचे प्रिंसिपल एक्सिस के एबव और बिलो दोनों तरफ से मैंने रे ले गया। After reflection it passes through the focus, और दोनों रे कहाँ इंटरसेक्ट कर गया, इस फोकस पर। कहाँ कर गया, फोकस पर। तो hence image is formed at focus. Image कहाँ फॉर्म कर रहा है, फोकस पर। और कैसा इमेज बन रहा है, उसका size very very small, that is diminished image बन रहा है। यानी हाइट ऑफ इमेज जो होगा वह in comparison to height of object वह बहुत बहुत छोटा बनेगा। और थर्ड रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा, है ना। तो ये केस नंबर वन हुआ। हम लोग अब जो केस नंबर टू का जो डिस्कस करेंगे कि ऑब्जेक्ट कहाँ रखेंगे आप, है ना। सवाल ये उत्पन्न होता है। तो ऑब्जेक्ट हमें रखना है बियॉन्ड सी, जो आपके बुक में ये इन्फिनिटी वाला केस नहीं दिया था, वो बाद में दिया है, है ना। तो यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट, ये कंकेव मिरर है, इस कंकेव मिरर में ऑब्जेक्ट केस टू में क्या होगा, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी रखा। बियॉन्ड सी का मतलब क्या हुआ कि between infinity and centre of curvature, infinity और सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये पोल हो गया, ये फोकस हो गया और ये सेंटर, यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को रखा ओ ए, एक ऑब्जेक्ट रखा। इससे हम क्या करेंगे, O A is an object, इससे एक पैरेलल रेज ले गया प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रेज, जो After reflection it passes through the focus. ये कहाँ से पास कर गया? फोकस से पास कर गया। ओके, तो ये फोकस है, है ना, इस फोकस से पास किया। और दूसरा रेज हम सेंटर ऑफ कर्वेचर से ले जाएँगे। जो आपको रूल्स बताया गया था कि अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से ले जाएँगे तो returns back into the same path. तो इमेज फॉर्म किया यहाँ पे, दोनों रेज इंटरसेक्ट कर गया, तो ये आई I dash जो इमेज फॉर्म किया वह साइज ऑफ ये किस कहाँ पर फॉर्म किया, then image is formed between C and F, between C and F यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच फॉर्म किया। Size of image is less than size of object. यहाँ पर ऑब्जेक्ट का साइज जो इमेज का जो साइज है वो ऑब्जेक्ट से क्या होता है, स्मॉलर बनता है, और सी रियल एंड इन्वर्टेड बना। ओके, केस वन और टू में कोई प्रॉब्लम? केस वन मैंने कहा कि object is placed at infinity, और इन्फिनिटी से जो भी रेज आएगा वह क्या होगा, पैरेलल रेज बनेगा, और दोनों रेज इंटरसेक्ट किया फोकस पर, इसीलिए image is formed at focus. इसका कैसा इमेज साइज जो होगा very very small, that means diminished image, और रियल एंड इन्वर्टेड बना। केस टू में object is placed beyond C, that means between, between infinity and C, infinity और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रखा ऑब्जेक्ट को। जो आप देख रहे हैं तो O A is an object, O A एक ऑब्जेक्ट है, उसे एक रे ले गया पैरेलल रेज प्रिंसिपल एक्सिस के, after reflection it passes to the focus, और एक सेकेंड रेज जो ले गया वह सेंटर ऑफ कर्वेचर से ले गया, जो दोनों इंटरसेक्ट करता है, और image is formed between C and F, that means centre of curvature and focus, and second height of image is smaller than height of object, और थर्ड रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा। तो आज यहीं तक, कल फिर हम लोग नेक्स्ट जो फोर केसेस बचा है उसका हम लोग डिस्कस करेंगे। Thank you, good day.